Hello mamas and mamas के teeny minis welcome to HrithviBahal and Mumma Rocks. Friends, आज हम बात करेंगे बच्चों की खाने पीने की कुछ ऐसी बुरी आदतों के बारे में जो किसने डाली हैं, हम मम्माज ने, जिसके लिए हम खुद रिस्पॉन्सिबल हैं। दोस्तों, इसमें सबसे पहले जो मुझे बुरी आदत लगती है, जो हम मम्माज जाने ना अनजाने में अपने बच्चे में डालते जा रहे हैं, वो है फास्ट फूड का क्रेज़, जंक फूड का क्रेज़। हम क्या करते हैं, बड़े खुश होते हैं, चिल करते हैं, बाहर जाते हैं, हमारा बच्चा जी ये खा रहा है, वो खा रहा है, उसकी स्टेटस लगा रहे हैं व्हाट्सएप पे या डीपी लगा रहे हैं, मैं भी ऐसे ही करती हूँ, तो हम उसमें बड़े खुश होते हैं। बट वो एक जो कहते हैं सिर्फ बाहरी दुनियादारी की दिखावे की खुशी है, वो अंदरूनी खुशी नहीं है। उन चीज़ों से हम अपने बच्चों का जो है डाइजेशन ख़राब कर रहे हैं, उनकी लाइफ स्पॉइल कर रहे हैं। दोस्तों, इन चीज़ों को इंट्रोड्यूस कौन करता है उनकी लाइफ में? हम करते हैं। बच्चों को शुरू से नहीं पता होता है कि मैं बर्गर खाऊंगा, मैं पिज़्ज़ा खाऊंगा, मैं कैंडी खाऊंगा, मैं चॉकलेट खाऊंगा, मैं चिप्स खाऊंगा। No, I am not blaming anything. ये सारी चीज़ें भी ज़रूरी हैं, मतलब इनसे हम बिल्कुल दरकिनार नहीं हो सकते, लेकिन हमको ज़रूरत है इन चीज़ों का अपनी लाइफ में, अपने बच्चे की लाइफ में लिमिट को सेटअप करना। अगर आप बच्चे को ये सभी चीज़ें खिला रहे हो तो टाइम सेटअप करो, मतलब कि आप वीक में वन टाइम दोगे या टू टाइम दोगे, लेकिन डेली वे में ऐसी चीज़ों को अपने बच्चे की लाइफ से दूर रखो। स्पेशली जो छोटी छोटी चीज़ें होती हैं, बच्चा थोड़ा सा क्रैंकी हुआ, थोड़ा सा रोया, थोड़ा सा उसने जो अपनी ज़िद मनवानी है, कैंडी दे दी, चिप्स दे दी, चोकोस दे दी, नो, ये छुटपुट चीज़ें जो हैं वो उनकी आदतों को ज़्यादा ख़राब करती हैं। मान लीजिए आपको कहीं बाहर जाना पड़ गया तो आपको ये सारी चीज़ें खानी पड़ गई, क्योंकि हमेशा तो हम खाना जो है वो साथ ले जा ले जा नहीं सकते, तो उस केस में आप क्या कर सकते हो? उस केस में आप ये चीज़ कर सकते हो कि कोशिश करो बाहर जाते टाइम एटलीस्ट बच्चे का स्नैक लेके चलो और उसका टम्मी इतना फिल कर दो कि जब वो ये चीज़ें खाने बैठे तो वो ये चीज़ थोड़ी ही खाए। आप इन चीज़ों को अपने बच्चे को घर पे बना के दे सकते हो। एक तो उसका ऑयल अच्छा होगा, कुकिंग अच्छी होगी, घर पे बनाओगे सफाई का ध्यान रहेगा, आप वेजीज ऐड कर सकते हो, जैसे पास्ता बनाओगे तो वो आप टोमेटो सूप में बना सकते हो, दुगना फ़ायदा हो गया, पास्ता भी खा गया बच्चा, सूप भी पी गया, बच्चे को पता ही नहीं चला मैंने उसके साथ सूप पी लिया। इन चीज़ों को आप जितना हो सके घर पे बनाओ, बाहर खा रहे हो उसका टाइम सेटअप करो। अगर बच्चा कभी ज़िद करता है कि उसे बाहर ही ये चीज़ खानी है तो अपना दिमाग यूज़ करो, क्लेवरनेस यूज़ करो, उसको घर पे ही उसका एक आधा घंटा पहले टम्मी इतना फिल करके लेके जाओ कि बाहर जब वो ये चीज़ खाने बैठे वो थोड़ा ही खाए। नेक्स्ट फ्रेंड्स ये है कि हम टाइम टेबल सेटअप नहीं करते, हम अपने कन्वीनियंस के अकॉर्डिंग ही चलते हैं कि जब मेरा खाना बन गया तब मैंने अपने बच्चे को खाना खिला दिया। या हम मम्माज क्या करती हैं, बच्चा थोड़ा सा क्रैंकी हुआ, थोड़ा सा रोया, जब वो छोटा भी है, जब वो सिर्फ दूध पे डिपेंड करता है, तो हम फटाफट से उसके मुंह में क्या करते हैं, दूध की बोतल डाल देते हैं, बच्चा थोड़ा सा पीता है, चुप हो गया, तो हम ये सोचते हैं कि उसको भूख लगी हुई थी। बट हर टाइम ऐसा नहीं होता, बच्चे को हर टाइम भूख नहीं लगती। टाइम टेबल सेट करें, गैप रखें खाने में, दूध पीने में जैसे जैसे बच्चा बड़ा होता है वैसे वैसे गैप रखें उसके खाने में। जैसे मान लीजिए बच्चे ने एट ओ क्लॉक ब्रेकफास्ट लिया है तो उसे इलेवन ओ क्लॉक तक कुछ भी खाने को मत दें, उस दौरान उसे सिर्फ पानी पिलाएँ। सबसे इंपॉर्टेंट अपने बच्चे की डाइट में पानी का ज़रूर ध्यान रखें, बच्चा डिहाइड्रेट ना हो, बच्चे को पानी की इंपॉर्टेंस समझाएँ। जैसे इलेवन ओ क्लॉक अगर आपका बच्चा ज़्यादा छोटा है, दो तीन साल तक है, तो हो सकता है वो मील भी ले सके, अगर वो तीन साल से बड़ा है तो वो स्नैक लेता है। ऐसे अपने बच्चे का टाइम टेबल सेटअप करें। बच्चे की साइंस को जानें कि अब इसको क्या चाहिए, इसको भूख लगी है या नहीं लगी है, इन चीज़ों का ध्यान रखें। अपने एक्सपीरियंस की बात करूँ तो कि जब हरिथवी छोटी भी थी तो मैं क्या करती थी कि मैंने देखा कि नाइन ओ क्लॉक इसने फर्स्ट बोतल दूध की ली तो मैं इलेवन ओ क्लॉक उसको दूध की बोतल दोबारा से देना स्टार्ट कर देती थी। ये नहीं देखती थी कि बच्चा एक्टिव रहा है, उतनी देर में नहीं रहा है, उसने खेला है नहीं खेला है, मैं उसको क्या करती थी, दूध दे दी। अपनी तरफ से मैं बहुत कॉन्शियस थी कि मैं टाइम का ध्यान रख रही हूँ, मैं टाइम पे उसको दूध पिला रही हूँ, लेकिन उसका नतीजा क्या है, हो सकता है कि पहली बार में वो रिफ्यूज़ कर दे दूध पीने से। नेक्स्ट, अगर उसने दूध पी भी लिया तो उसका रिजल्ट होता है वॉमिटिंग। और फिर हम क्या करते हैं, हम डॉक्टर के पास भागते हैं कि इसका डाइजेशन ख़राब हो गया। लेकिन फ्रेंड्स, रियलिटी में ऐसा नहीं होता। हमें हर चीज़ की जजमेंट होना ज़रूरी है कि अब बच्चे को भूख लगी है या नहीं लगी है। बिना भूख के बच्चे को ज़बरदस्ती कुछ खिलाएं पिलाएं नहीं। टाइम टेबल भी उस अकॉर्डिंग सेट करें जब बच्चे को आपको पता है कि अब इसको भूख लगी हुई है। और टाइम टेबल का एक फ़ायदा ये भी हो जाता है कि बच्चे को खुद ब खुद पता होता है कि अब मैंने खाना खाना है। वो अपनी एक्टिविटीज़ को अपने दिमाग में रखता है कि अब मैंने ये किया है, इसके बाद अब ये करना है। खुद ब खुद वो इतना इंटेलिजेंट होता जाता है। नेक्स्ट, हम मम्माज क्या करती हैं, लाड प्यार में बच्चे को बहुत सारी ऑप्शंस खाने की दे देती हैं। आजकल क्या हो गया है कि मम्माज कुछ ज़्यादा ही कॉन्शियस हो गई हैं, चाहे वो हाउस वाइफ है चाहे वो वर्किंग वीमेन है, वो अपने बच्चे के लिए बहुत ज़्यादा कॉन्शियस हो गई हैं। पहले से अब देखा जाए तो बच्चों की बहुत ज़्यादा एक्स्ट्रा केयर की जाती है, उसी चक्कर में हम कहीं ना कहीं बच्चे का नुकसान कर देते हैं। हम क्या करते हैं, बहुत सारी ऑप्शंस बच्चे को दे देते हैं, उसमें बड़े खुश होते हैं कि मैंने अपने बच्चे के लिए इतना सारा खाना बनाया, जैसे दाल चावल दे दिए, चपाती दे दी, वेजी दे दी, साथ ही सूप दे दिया। लेकिन नो, बच्चे को एक टाइम पे एक ही चीज़ खाने को दो, उसको एक टाइम पे सारी ऑप्शंस मत दो। उसके नुकसान क्या होते हैं, एक तो बच्चा कोई भी चीज़ ढंग से नहीं खा पाता, दूसरा बच्चे को सारी चीज़ों की इंपॉर्टेंस आप वन टाइम में नहीं समझा सकते। जहाँ तक मेरा मानना है, जब भी बच्चे को आप खाना खिलाते हैं, जो भी चीज़ वो खा रहा है उसकी इंपॉर्टेंस समझाएं। दाल चावल क्यों इंपॉर्टेंट है, क्या विटामिन्स हैं, क्या मिनरल्स हैं, उसे समझा के खिलाएं। स्टोरीज़, कार्टून करैक्टर्स, जैसे बच्चे कार्टून्स देखते हैं तो उन्हें कार्टून्स बहुत पसंद है। जैसे मान लीजिए कोई वो छोटा भीम देख रहा है, कोई मोटू पतलू देख रहा है, कोई कुछ देख रहा है, तो वो बड़े उसमें घुस जाते हैं, वो उस जैसा बनना चाहते हैं। तो आप उस तरह के टेंट्रम करके अपने बच्चों को खिला सकते हैं और उसी तरह से उसका जो है खाने की इंपॉर्टेंस उसको समझा सकते हैं। नेक्स्ट फ्रेंड्स, अगर ऑप्शंस देनी है तो ऑप्शंस कैसे दी जाएँ।
जैसे मान लीजिए दोपहर में बच्चे ने खाई दाल चावल, तो आप शाम को जब डिनर का टाइम है तो आप बच्चे से पूछ सकते हो कि बेटा आप चपाती के साथ कौन सी वेजिटेबल लोगे, तो आप वेजिटेबल में ऑप्शन दे सकते हो कि कौन सी बनाओ, लेकिन उसे मेक श्योर उसके दिमाग में ये डाल दो कि उसने रात को चपाती वेजिटेबल ही खाना है, उसके अलावा उसको ऑप्शन नहीं मिलेगी। वेजी में ऑप्शन मिल सकती है कि कौन सी वेजी खानी है। नेक्स्ट फ्रेंड्स जो है वो आ, है कि स्नैकिंग ऑल द डे, जो मुझे आ, बुरी आदत लगती है कि हर टाइम बच्चा कुछ ना कुछ 10-15 मिनट बाद खाता जा रहा है, चाहे वो छोटी छोटी चीज़ें क्यों ना हो। जैसे वो घूमता आया, थोड़ा सा मम्मा काम में लगी है, मम्मा को उसने थोड़ा सा तंग किया तो मम्मा ने क्या किया, झट से उसे कैंडी पकड़ा दी। फिर वो खेल रहा है, कोई गेस्ट आया, कुछ लेके आया है तो फटाफट से उसे वो चीज़ खाने को दे दी। नो, हर चीज़ टाइम टेबल के अकॉर्डिंग ही सेट करो। थोड़ा सा डिफिकल्ट लगता है शुरू में, लेकिन बाद में बच्चा खुद ब खुद यूज टू हो जाता है और वो खुद रिफ्यूज़ करता है इन चीज़ों को बार बार खाने से। हम मम्माज क्या सोचती हैं कि अगर मेरा बच्चा बार बार खाए जा रहा है तो इट मीन्स वो हेल्दी हो रहा है, उसको भूख लग रही है। नो, वो क्रेविंग के अकॉर्डिंग भी खा सकता है, ज़रूरी नहीं कि उसे भूख ही लग रही है। कैंडी तो भूख के लिए तो कोई कैंडी नहीं खाता, ठीक है। तो क्या होता है कि शुरू पूरा दिन उसकी जो ये स्नैकिंग ऑल द डे वाली आदत है इसको ख़त्म करो और स्नैकिंग को हेल्दी बनाओ। जब भी वो स्नैक खाता है तो that snack should be healthy. Fruit, मुरमुरा या मखाने आप इसमें यूज़ कर सकते हो। नेक्स्ट जो है डब्बा बंद चीज़ें, जूसेस या कुछ भी और जो डब्बा बंद चीज़ें आ रही हैं वो अपने बच्चे को ना दो। जो भी आप बच्चे को खाने को दे रहे हो वो घर पे ही बना के दो। ट्रैवलिंग के दौरान ट्रैवलिंग के दौरान बड़ी होच पोच होती है। हम मम्मा थोड़ी सी वो भी हो जाती हैं, हम हमारे सर पे काम ही इतने होते हैं, हम सोचते हैं कि बच्चा हम बाहर जा रहे हैं ये बाहर ही खा लेगा। नो, जितना हो सके बच्चे का स्नैक एटलीस्ट घर से ही लेके जाओ और बच्चे को वो खिलाओ। लंच भी घर से ही लेके जाओ। जब हमें पता है कि हमको बाहर लंच करना पड़ेगा, दैट केस में बच्चे का लंच साथ लेके जाओ, उस टाइम से पहले उसे लंच करा दो, ताकि जब वो आपके साथ लंच करने बाहर बैठे, बाहर कुछ खाने बैठे, तो उसका टम्मी पहले से ही फिल हो और वो जो बाहर का खाना है वो थोड़ा ही खाए। नेक्स्ट आता है कि स्क्रीन टाइम। स्क्रीन टाइम दोस्तों इस पे अपनी अपनी राय है, मेरी राय अलग है, अलग मम्माज की अलग हो सकती है। आजकल इतना टफ हो गया है बच्चों को हैंडल करना कि हमें फ़ोन देना ही पड़ता है खाने के टाइम, लेकिन उस चीज़ को भी आपको कंट्रोल करना है, उसमें भी आपको अपनी क्लेवरनेस यूज़ करनी है। ये भी हम टॉपिक जो है एक डिटेल में डिस्कस करेंगे कि बच्चों को फ़ोन और टीवी खाने के दौरान हम कैसे यूज़ कर सकते हैं और कैसे उनको बचा सकते हैं इसका एडिक्ट होने से। नेक्स्ट, ओवर ईटिंग।
ओवर ईटिंग बच्चा जनरली तो नहीं करता, लेकिन मैक्सिमम उसी टाइम पे करता है जब वो फ़ोन देख रहा है या टीवी देख रहा है। वो भी किसके हाथ में है? वो हम मम्मास के ही हाथ में है। ये जज करना कि बच्चा कहीं अपनी ज़रूरत से ज़्यादा तो नहीं खा रहा, ये भी हम खुद ही देख सकते हैं। नेक्स्ट है कि वाटर ड्यूरिंग मील। हम क्या करते हैं, वैसे तो मोस्टली मम्मा जो है वो खाना स्पाइसी नहीं बनाती बच्चों का, लेकिन कुछ घरों में वैसा ही खाना खाया जाता है जैसे बड़े खाते हैं वैसे ही बच्चे खाते हैं। लेकिन उस दौरान क्या प्रॉब्लम क्रिएट हो जाती है कि बच्चा खाने के दौरान पानी पीता है, जो कि एक बैड हैबिट है। ये कंट्रोल करना भी हमारे हाथ में है कि बच्चे का, पहले तो ये है कि बच्चे का खाना स्पाइसी मत बनाओ, अगर स्पाइसी बना रहे हो तो इतना लिटिल स्पाइसी दो कि बच्चा बार बार खाने के दौरान पानी ना पिए। नेक्स्ट जो सबसे मुझे लगता है कि गंदी आदत हम में होती है और हम अपने बच्चे में डालते हैं वो है रिश्वत। बच्चे को कभी भी रिश्वत ना दें। हम मम्मा को मेन इशू क्या होता है कि कोई भी ढंग यूज़ कर ले, बस हमारा बच्चा खाना खा ले। हम क्या करते हैं, अगर आप ये खाना कंप्लीट कर लोगे ना तो मैं आपको कैंडी दे दूंगी, आप ये कर लोगे ना तो मैं आपके लिए ये टॉय ले आऊँगी, आप ये खाना खा लोगे मैं ये कर लूँगी। नो, खाना खाने का फ़ायदा क्या हुआ अगर बच्चे ने बाद में कैंडी खा ली। रिश्वत देना बच्चे को बंद करो। इससे तो एक तो वो लालच वाली जो बच्चे में बैड हैबिट है वो आ रही है, दूसरा कब तक अपना काम आप रिश्वत से निकलवाओगे। रिश्वत देना बंद करो। नेक्स्ट जो मुझे लगता है वो that is not a bad habit, वो एक बोल सकते हो कि कुकिंग का स्टाइल। कुकिंग तो हर कोई अपने तरीके से करता है, लेकिन आप उसमें जो है ऑयल कैसा यूज़ कर रहे हो वो ध्यान में रखो। बच्चों के खाने को रिफाइंड ऑयल में मत बनाओ, उसके लिए आप मक्खन यूज़ कर सकते हो, देसी घी यूज़ करते हो, सरसों का जो कच्ची घनी का तेल है वो यूज़ कर सकते हो, लेकिन बच्चों का खाना जो है रिफाइंड ऑयल में ना बनाओ। दोस्तों ये तो थी बच्चों की कुछ खाने पीने की बुरी आदतें जो हम मम्मास खुद डालती हैं। लेकिन फ्रेंड्स सबसे इम्पॉर्टेंट जो है मुझे लगता है कि अगर आप अपने बच्चे की जीवन शैली को सुधारना चाहते हो तो बच्चे को हर चीज़ को समझाओ, क्या खाना है, कैसे खाना है, कब खाना है, ये बाहर की चीज़ें खाने का हम हमारी लाइफ को कैसे नुकसान है, ये बच्चे को समझाओ। स्टोरीज़ बनाओ, जैसे मैंने पहले बोला कार्टून करैक्टर्स को माइंड में सेटअप करके उनकी स्टोरीज़ बनाओ। बच्चा खुद समझदार है, वो बहुत सारी चीज़ें हैं जो बहुत जल्दी पिकअप करता है इधर उधर देख के। खुद को एक अच्छा रोल मॉडल बनाओ। बच्चे के सामने ये नहीं आप बच्चे को मना कर रहे हो ये नहीं खाना और आप वो खुद ही खा रहे हो, नो। जो खाना बच्चा खाता है उसके साथ बैठ को उसके खाओ, उसे इंजॉय कर कर के खाओ और टेंट्रम कर कर के खाओ, वाओ मैंने देखा अभी दाल चावल खाए मैं कितना स्ट्रांग बन गया, ऐसे ही वो फीलिंग बच्चे में लेके आओ। बच्चे को खाने की इम्पोर्टेंस समझाओ। जब आप बच्चे को चीज़ें समझाते हो वहाँ पे आपका आधा काम हो गया और आपको इतनी मेहनत नहीं करनी पड़ती। दोस्तों आई होप ये वीडियो आपको पसंद आएगा और आपके लिए यूज़फुल रहेगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को और शेयर करें with other mommies. Thank you for watching the video.